Hello Friends, मैं हूं अविनाश कुमार, आप देख रहे हैं EDUCATE ACADEMY। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बिहार SSC 3rd CGL के एग्जाम डेट के ऊपर। जो डेट आयोग ने बता रखे थे, जो अब कंफर्म अपडेट निकल कर आ रही है, जहां पर बताया जा रहा है कि बिहार SSC 3rd CGL के डेट स्थगित होने जा रहे हैं। तो आप नए डेट कब तक रहेंगे, कितना और समय आपको मिलने जा रहा है, तो ये सब कुछ हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत दिन पहले आयोग ने एक हमारे सामने डेट रखे थे, जो डेट थे 26 और 27 नवंबर को एग्जाम कंडक्ट करवाने के बाद। ये संभावित डेट आयोग ने बता रखे थे। अब यहाँ पर उसी अकॉर्डिंग आयोग अपने काम में लग चुके थे, जहां पर एग्जाम डेट सेंटर कंफर्मेशन को लेकर लगभग 7 डिस्ट्रिक्ट के डीओ के द्वारा एग्जाम सेंटर कंफर्मेशन नहीं मिलने की वजह से, यानी जितने स्ट्रेंथ में जित-, जो जितने कैंडिडेट के नंबर है उन सभी कैंडिडेट के लिए टोटल कंप्लीट एग्जाम सेंटर नहीं मिलने की वजह से अब ये डेट आगे बढ़ने जा रहे हैं। लगभग one nine point one two lakh total candidate हैं। अब इनकी कंप्लीट जितनी स्ट्रेंथ है कैंडिडेट का, इन सारे स्ट्रेंथ में आयोग को सेंटर नहीं मिलने की वजह से अब ये डेट आगे बढ़ेंगे। जो उम्मीद कर सकते हैं कि 1 से 2 दिन के अंदर, आज तो उम्मीद शाम को है नोटिस का, पर उतना कंफर्म नोटिस का उम्मीद बहुत कम है कि आज शाम तक नोटिस आए। हाँ, रहेंगे चांसेस कि आज शाम तक किसी भी तरह का नोटिस ऑफिशियल साइट के ऊपर जानकारी आयोग दे दे कि नए डेट आपको बताया जाए, या ऐसा हो सकता है कि आपको एग्ज़ाम स्थगित करने को लेकर सिर्फ बता दे कि हम अभी के लिए ये एग्ज़ाम डेट 26 और 27 नवंबर को कंडक्ट नहीं करवाए जाएंगे। ये इसके लेकर नोटिस आ जाए, जो भी हो शाम तक हमें इंतज़ार करने पड़ेंगे इसके कंफर्मेशन को लेकर, क्योंकि जब तक आयोग की कंफर्मेशन नहीं मिलते तब तक कंफर्म कुछ भी मानना सही नहीं होगा। अब यहाँ पर बात करें कि ये एग्ज़ाम 26 और 27 नवंबर के नहीं लिए जाते तब कब तक पॉसिबल होंगे। तो अब इस वर्ष जो भी डेट आयोग के द्वारा जो डेट चल रहे हैं सत्रह, सोलह और सत्रह दिसंबर को लेकर, तो ये भी अभी तक कंफर्म नहीं है कि 16 और 17 दिसंबर को एग्ज़ाम भी कंडक्ट करवाया जाए। अब यहाँ पर मुझे जहाँ तक लगता है कि ये एग्ज़ाम कम से कम आपको 1 से 1.5 मंथ एक्स्ट्रा समय आपको मिलने जा रहे हैं। अब ये एग्ज़ाम डेट पॉसिबल जो है 2023 में नए वर्षों में ही पॉसिबल है, जो आगे चलकर हमें कंफर्म हो पाएंगे। पर अभी जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाते हैं आयोग के वेबसाइट के ऊपर, तब तक हमें इंतज़ार करने पड़ेंगे इस डेट को लेकर। जहां तक उम्मीद कर सकते हैं कि एग्ज़ाम नए साल में ही पॉसिबल हो, पर यदि एग्ज़ाम आयोग चाहे भी कंडक्ट करवाना तो दिसंबर के लास्ट वीक तक कंडक्ट करवाए भी जा सकते हैं, पर आगे चलकर ही इसके कंफर्मेशन मिलेंगे, तब तक हमें इंतज़ार करने होंगे। हाँ, जिन कैंडिडेट को ये चाहिए था कि एग्ज़ाम कुछ दिन के लिए हमें समय मिल जाए, उन सभी कैंडिडेट के लिए बहुत अच्छी खबर है। कम से कम आपकी जो बात थी भगवान ने सुन ली कि आपकी जो एग्ज़ाम डेट है आगे बढ़ाए जा रहे हैं और जिसको कंफर्मेशन बहुत जल्द आयोग के द्वारा कर दिए जाएंगे। तो जी तब तक हमें इंतज़ार करने पड़ेंगे ऑफिशियल नोटिस को लेकर।
तो उम्मीद करें कि शायद एग्ज़ाम डेट कम से कम एक मंथ मिल जाए, पर जहाँ तक उम्मीद है 2023 में ही पॉसिबल है। देखते हैं क्या निकल कर आता है आगे चलकर। अभी के लिए तो कोई भी डेट नहीं है आयोग के पास। जो भी दिसंबर की बातें की जा रही थी ये भी अभी तक कंफर्म नहीं है, ना ही छब्बीस और सत्ताईस नवंबर डेट जो दिए है ये भी डेट आयोग के पास कंफर्म नहीं है, क्योंकि एग्जाम सेंटर पूरी स्ट्रेंथ में नहीं मिल पाई है। तो इंतज़ार करना पड़ेगा अभी। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।